हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास ट्वेल्थ का जो बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी का आपका जो पेपर था इसका इसका पूरा सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है? सभी ऑब्जेक्टिव्स और सभी क्वेश्चन आंसर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाइएगा। देखिए, हम पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है आ, सही विकल्प चुनिए, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन था, आय एवं व्यय खाता बनाया जाता है। आप मैच कर सकते हैं क्या आपने कितने सही किए कितने गलत, ठीक है। तो आय एवं खाता बनाया जा सकता है तो किसके द्वारा? तो गैर व्यापारिक संस्थाओं द्वारा, ठीक है। आय एवं खाता किससे? गैर व्यापारिक संस्थाओं द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। अब दूसरा है, सामान्य लाभ पर वास्तविक लाभ का अधिक कहलाता है अधिलाभ, ठीक है। सामान्य लाभ पर वास्तविक लाभ का अधिक कहलाता है अधिलाभ, ये था, ठीक है आपका। फिर थर्ड देखिए, आ और बा लाभ और हानि का विभाजन तीन अनुपाते एक एक में करते हैं। सा एक बटे चार भाग के लिए प्रवेश करता है। आ और बा का त्याग अनुपात तो यही होगा, इतने इसके बराबर ही होगा, तीन अनुपाते एक, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आ, किसी साझेदार की सेवानिवृत्ति पर उसके पूंजी खाते को जमा किया जाएगा उसके भाग की ख्याति के साथ, ठीक है, ये होगा उसकी भाग के ख्याति के साथ। फिर देखिए, संचित लाभ और संचय का हस्तांतरण किया जाएगा तो कहाँ? साझे साझेदारों के पूंजी के खाते में, ठीक है, वसूली खाते में नहीं, ना तो बैंक खाते में, ना तो ऋण खाते में, साझेदारों के पूंजी खाते में। फिर आगे देखिए, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले भी लगा सकते हैं इसमें, ये होगा नॉन ट्रेडिंग कंसर्न्स, ठीक है, इसमें नॉर्मल प्रॉफिट और ये थ्री पॉइंट ये हो गया थ्री रेशियो वन, ओके। फिर आगे चलिए बढ़ते हैं। देखिए, आय व्यय खाता किस खाते की सहायता से बनाया जाता है? तो आय और व्यय खाता वर्ष के अंतिम खाते से, वर्ष के अंतिम खाते की सहायता से बनाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। फिर देखिए सेकंड, फर्म द्वारा साझेदारों की पूंजी पर ब्याज कब दिया जाता है? तो जब फर्म को लाभ होता है, ठीक है, और यह निश्चित होता है जब फर्म को कि वह लाभ में है तभी ब्याज की ब्याज दिया जाता है, पूंजी पर ब्याज, ठीक है। फिर देखिए सभी साझे ये सॉरी ये स नंबर अविका माही, ये एक सवाल है, ये आप कमेंट बॉक्स पर बताइए अगर आपसे आता नहीं आता तो इसे स्पेशली समझाऊंगा, ठीक है, सेपरेट वीडियो के साथ। और देखिए द नंबर, सभी साझेदारों का दिवालिया होना किस प्रकार का समापन है? तो अनिवार्य समापन है। जब सभी साझेदारों का दिवालिया हो जाएंगे तो एक प्रकार का समापन ही है, ठीक है। किन ऋण पत्रों का हस्तांतरण केवल सु सुपुर्दगी मात्र से होता है? तो वाहक ऋण पत्र के माध्यम से, ठीक है, वाहक ऋण पत्र याद रखिएगा। देखिए अब थर्ड नंबर क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। गुणनफल विधि द्वारा डैश डैश पर ब्याज की गणना की जाती है। किस पर ब्याज की गणना की जाती है? जब किस्त की रकम और अवधि दोनों समान हो। जब किस्त की रकम और अवधि अवधि दोनों समान हो तब गुणनफल विधि द्वारा ब्याज की गणना की जाती है, ठीक है, याद रखिएगा। फिर देखिए बी नंबर, किसी नए साझेदार के प्रवेश पर परिसंपत्तियों में हुई वृद्धि को क्या कहते हैं बताइए। तो किसी नए साझेदार के प्रवेश पर परिसंपत्तियों में हुई मूल्य वृद्धि को कहते हैं हम अस्थिलेखा, अस्थिलेखा कहते हैं, ठीक है। फिर देखिए दायित्व में कमी फर्म का लाभ होती है, ठीक है। फिर देखिए फर्म के विघटन पर बैंक अधिविर्क-, अधिविकर्ष को साझेदार की पूंजी के खाते में हस्तांतरित करेंगे, ठीक है। फर्म के विघटन पर बैंक अधिकर्ष जो होते हैं वो साझेदार की पूंजी, खाते, पूंजी खाते पर हस्तांतरित करेंगे। फिर आगे देखिए आदर्श चल अनुपात दो अनुपात एक माना जाता है, ठीक है, आदर्श चल अनुपात को। फिर देखिए फोर नंबर आगे चलते हैं हम सही जोड़ी पर। देखिए केवल व्यक्ति ही क्या बन सकता है, साझेदार बन सकते हैं। लाभ नफे का अनुपात नया अनुपात या नया और पुराना अनुपात माना गया, ये वाला मत लगा दीजिएगा आप। कुछ बच्चे बस नया पुराना अनुपात के चक्कर में इसे लगा के आ जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका नया अनुपात और पुराना अनुपात। फिर देखिए थर्ड है वसूली खाते में संपत्तियां, तो इसका को पुस्तक मूल्य पर दर्शाई जाती है। जो वसूली खाते की संपत्ति होती है पुस्तक मूल्य में दर्शाई जाती है। और स्थायी संपत्ति का क्रय विनियोग विक्रिया कहलाती है, विनियोग क्रिया, ठीक है। और ऋण पत्रों के निर्गमन पर कटौती कृत्रिम संपत्ति, संपत्ति, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिफ्थ नंबर पर, सत्य असत्य। प्राप्ति और भुगतान खाता सभी पूंजीगत प्राप्तियों और भुगतानों का सारांश है, ये असत्य है, ठीक है, ये कथन असत्य है। फिर देखिए बी, साझेदारी ठहराव में किया गया परिवर्तन फर्म का पुनर्गठन कहलाता है, सत्य है ये, ठीक है। सेवानिवृत्त को राशि का भुगतान एक मुश्त किस्तों में ब्याज सहित किया जाता है, हाँ सत्य है, किस्तों के माध्यम से ही ब्याज सहित उनका भुगतान किया जाता है। फिर देखिए एक निजी कंपनी प्रविवरण जारी नहीं करती है, सत्य है। ऋण, ऋण पत्रधारी को कंपनी का अंशधारी भी कहते हैं, असत्य है, ठीक है। सो I hope आपको ये ऑब्जेक्टिव सभी समझ में आ गए होंगे और क्वेश्चन आंसर भी थे, इजी ही आए हुए थे। और वीडियो अच्छा लगे तो सबको शेयर करिए और कंसर्न करिए, ठीक है। Thank you for watching the video.